Hello to everyone, this is Sujeet Singh. Welcome to all my lovely audience on my YouTube channel. और इस चैनल पर हम बेसिकली बात करते हैं क्लास 11th, क्लास 12th और NEET ASPIRANTS की Biology की। तो अभी हमने एक रिसेंटली सीरीज स्टार्ट किया है बच्चे, जो है क्लास 11th का एक chapter breathing and exchange of gases. ठीक है, तो इसका फर्स्ट पार्ट आ चुका है और आज का जो वीडियो है वो है सेकंड पार्ट। तो बच्चे आप सभी जा कर के प्रीवियस वीडियोस को हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पे जा कर के देख सकते हो। हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। साथ में आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पर आप अपना मैसेज ड्रॉप आउट कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो उसे हम मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो। ठीक है, और साथ में साथ मुझे आप Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो और वहाँ से आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट डायग्राम्स मिलेंगे जो आपके Biology के कंसेप्ट्स को रिवाइज़ करने में और रिकॉल करने में बहुत बहुत हेल्प करेंगे। ठीक है, तो चलो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली हमने लास्ट लेक्चर्स में breathing and exchange of gases के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड किया था और आज हम पढ़ेंगे बच्चे बेसिकली ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। ठीक है, तो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को अगर हम देखें तो यहाँ पर हम बेसिकली बात करेंगे कि ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं। ठीक है, तो चलो अगर मैं बात करूं तो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को अगर हम थोड़ा सा, आ, डिफाइन करें तो यहाँ पर हम अंडरस्टैंड करते हैं कि सबसे पहले जो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो फर्स्ट, आ, पार्ट है उसे हम क्या बोलेंगे बच्चे, यहाँ पर हमारा क्या है, नोज़ है। ठीक है, तो बेसिकली नोज़ है और नोज़ में भी हम यहाँ पर, आ, नेस्ट्रल पार्ट की बात करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे नेज़ल पार्ट की। ठीक है, इन सारे पार्ट्स को अभी हम थोड़ा डिटेल में भी देखेंगे और साथ में हम बात करेंगे नेज़ल बोन की। ठीक है, अब सेकंड पार्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो बेसिकली यहाँ पर हम बात करते हैं नेज़ो फेरिंग्स की। थर्ड पार्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम साथ में पढ़ लेते हैं ट्रैकिया के बारे में और साथ में हम यहाँ पर देखते हैं लैरिंग्स के बारे में। ठीक है, इन सारे पॉइंट्स को हम थोड़ा डिटेल में भी देखेंगे। जस्ट हम यहाँ पर ब्रीफिंग कर रहे हैं कि ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट हैं और उनका क्या-क्या फंक्शन होगा। ठीक है, और अगर हम फोर्थ पार्ट की बात करें तो यहाँ पर हम अंडरस्टैंड करेंगे रेस्पिरेटरी ट्री के बारे में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि यहाँ पर जो ब्रोंकस है, प्राइमरी, सेकेंडरी ब्रोंक्योल्स, इनमें डिवीज़न होते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को भी हम अंडरस्टैंड करेंगे। और अगर हम फिफ्थ पार्ट की बात करें तो हम यहाँ पर बात करते हैं लंग की, और साथ में अगर हम सिक्स्थ पार्ट की बात करें तो यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी बच्चे, डायफ्रागैम की, ठीक है। तो इन सारे पार्ट्स को हमें वन बाय वन देखना है। तो चलो मैं कलर चेंज करता हूँ और हम स्टार्ट करते हैं अपना ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो एक जनरल आइडिया हो गया कि ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के कौन-कौन से पार्ट हैं और उनको हमें क्या-क्या चीज़ें अंडरस्टैंड करनी है। तो बच्चे देखो, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि जो अगर आप अपने नोज़ को देखो तो यहाँ पर पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स हैं, ठीक है। तो अगर मैं एक जनरल आइडिया दूं यहाँ पर कि ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर आप बात करते हो तो यहाँ पर क्या है बच्चे, pair of, pair of external, pair of external, ठीक है, मैं इसे रब कर देता हूं बच्चे, पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल के बारे में हम अंडरस्टैंड करेंगे। और ये एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल जो है बच्चे वो कहाँ जाके ओपन होती है, तो open into, open into nasal chamber, ठीक है। तो नेजल चैम्बर की भी हम प्रॉपर्टी को देखेंगे। तो अगर नेजल चैम्बर को हम यहाँ पर डिफाइन करें बच्चे तो नेजल चैम्बर के थ्री इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं। कितने पार्ट्स हैं बच्चे? थ्री इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं। और उसको हम अगर थोड़ा अंडरस्टैंड करें तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो pair of two external nostrils हैं, ठीक है, मतलब दो नॉस्ट्रिल्स हैं आपको, इसीलिए तो आप बोलते हैं पेयर फॉर्म में है, ठीक है। और ये एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल कहाँ जाके ओपन होती हैं, तो नेजल चैम्बर। अब नेजल चैम्बर के भी तीन डिफरेंट रीजन हैं और पहले रीजन को आप बोलते हो olfactory region, olfactory region. Second part को आप बोलते हो रेस्पिरेटरी रीजन, रेस्पिरेटरी रीजन, ठीक है। और थर्ड पार्ट को, नेजल चैम्बर के थर्ड पार्ट को आप क्या बोलते हो, वेस्टिबुलर रीजन। देखो बच्चे, इन सभी रीजन के डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस हैं, उनको भी हम स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। अब देखो जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल है ना बच्चे, अगर आप इसको थोड़ा सा कनेक्ट कर पाओ तो जो एक्सटर्नल, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल है बच्चे, ये किससे कनेक्ट होती है, नेजल चैम्बर से कनेक्ट होती है, ठीक है। एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल जो है कहाँ जाके ओपन होती है? नेजल चैम्बर में। अब नेजल चैम्बर में आप किसके बारे में बात करते हो? नेजो फेरिंग्स। किसके बारे में बात करते हो? नेजोफेरिंग्स। और नेजोफेरिंग्स जो है ना बच्चे, वो एक तरह का किसका पार्ट है, किसका पोर्शन है? फेरिंग्स का पोर्शन है, ठीक है। तो आप इसमें मेंशन कर सकते हो कि जो नेजोफेरिंग्स है किसका पार्ट है बच्चे? Which is portion of portion of pharynx. ये बात तो क्लियर है। अब देखो यहीं से इन सारी चीज़ों को आप कनेक्ट करना बहुत प्यारा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। और मैं सभी बच्चों को बोलता हूँ कि जो breathing and exchange of gases है ना, यहाँ पर याद करने वाली कोई भी चीज़ नहीं है, यहाँ पर अंडरस्टैंड करने वाली चीज़ है। तो देखो अब अगर मैं बात करूँ फेरिंग्स के बारे में, थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दूँ तो जो फेरिंग्स है ना बच्चे, ये कॉमन पैसेज किसके लिए है? It is a it is a common passage of food and air, ठीक है, फूड एंड एयर, ये दोनों यहाँ पर कॉमन पैसेज है, ठीक है, फेरिंग्स। और फेरिंग्स किसका पोर्शन है? नेजोफेरिंग्स का। ये बात तो यहाँ तक सभी को क्लियर है। अब देखो थोड़ा सा अगर मैं इसको थोड़ा डिटेल में लेके चलूँ बच्चे, तो अब यहाँ से आप थोड़ा सा और ध्यान से पढ़ना, ठीक है। तो देखो कि अगर आप फेरिंग्स को थोड़ा सा डिटेल में देखो तो फेरिंग्स के यहाँ पे थ्री डिफरेंट पार्ट है, थ्री डिफरेंट पार्ट है। कौन कौन से? तो यहाँ पर आप बात करते हो बच्चे किसकी? ओरो फेरिंग्स के बारे में बात करते हो, ठीक है। सेकेंड पार्ट इसका क्या है बच्चे? तो नेजो फेरिंग्स के बारे में बात करते हो, ठीक है। थर्ड पार्ट को अगर बात करो तो लेरेंजो फेरिंग्स, यहीं से आप कनेक्ट करना कि जो वॉइस बॉक्स है ना, लैरिंग्स के बारे में जो आप स्टडी करते हो वो किसका पार्ट है? तो फेरिंग्स के थर्ड पोर्शन की अगर बात करो तो लेरेंजो जो फेरिंग्स, ठीक है, लेरेंजो फेरिंग्स। अब यहीं पर आप बात करते हो, इसी थर्ड पार्ट में आप किसकी बात करते हो? वॉइस बॉक्स की। वॉइस बॉक्स के बारे में आप बात करते हो और यहाँ पर आप बात करते हो इसी वॉइस बॉक्स को आप क्या बोलते हो? लैरिंग्स। ये चीज़ तो हमेशा याद रहेगा। अब देखो इस लैरिंग्स जो है, यहाँ पर जो लैरिंग्स है इसमें ये किस तरह की नेचर इनका क्या है, नंबर क्या है, अगर आप मैं आपसे बोलूं तो कार्टिलिनेजिस होती हैं। कैसी होती हैं बच्चे? तो it is a It is a cartilaginous, ठीक है। और इनका नंबर क्या होता है बच्चे? तो टोटल कितनी होती हैं? टोटल नंबर कितनी है? नाइन। बात क्लियर है यहाँ पर? ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। तो फेरिंग्स के तीन इंपॉर्टेंट पार्ट है, ओरोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स और लेरेंजोफेरिंग्स। लेरेंजोफेरिंग्स में आप लैरिंग्स को स्टडी करते हो और लैरिंग्स क्या है, एक तरह की वॉइस बॉक्स है, ठीक है। अब इस वॉइस बॉक्स का क्या काम है बच्चे? तो आप सभी को मालूम है कि ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, क्या प्रोड्यूस करेंगे? प्रोड्यूस साउंड, ठीक है। और क्या प्रोड्यूस करेंगे? साउंड। तो वॉइस बॉक्स बोलते हैं या साउंड बॉक्स भी बोल देते हैं, ठीक है बच्चे। तो और क्या बोल देते हैं? साउंड बॉक्स। तो ये हमेशा याद रखना बच्चे कि लेरेंजोफेरिंग्स में आप अंडरस्टैंड करते हो वॉइस बॉक्स, और वॉइस बॉक्स का क्या फंक्शन है? बेसिकली फंक्शन है साउंड को प्रोड्यूस करना। अब देखो, अगर मैं यहीं पर बात करूं बच्चे कि जो नंबर है ना, यहाँ पर हमने बात किया कि कार्टिलेजिनियस नेचर है, टोटल नंबर क्या है? नाइन। तो वोकल कॉर्ड में बेसिकली अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अगर आपसे यहाँ पे देखा जाए तो जो वोकल कॉर्ड है ना बच्चे, यहाँ पर जो स्पेसिफिक कार्टिलेजिनस प्रेजेंट है वो कौन सी प्रेजेंट है? तो हाइलिन प्रेजेंट है, ठीक है। Most important question for NEET examinations. तो यहाँ पर कौन सी कार्टिलेजिनस प्रेजेंट है? तो हाइलिन। स्पेलिंग रब करते हैं इसे बच्चे, फिर से हम यहाँ पर मेंशन करते हैं। तो कौन सा? हाइलिन नियश। ये क्लियर है बच्चे? तो देखो, अगर मैं बात करूं मेल और फीमेल बॉडी की, तो अगर मैं बात करूं ह्यूमन की, तो देखो ह्यूमन में अगर मैं यहाँ पर मेल और फीमेल की बात करूं तो मेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस आइकन से और फीमेल बॉडी को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस आइकन से, ठीक है। अगर जेनेटिक्स को हम थोड़ा कनेक्ट करें तो बेसिकली ये जो सिंबल है ना, पेडिग्री सिंबल, इसे हम मेल को रिप्रेजेंट करते हैं और इसे हम फीमेल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखो बेसिकली यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मेल बॉडी, मेल की जो आवाज़ होती है ना, उसमें काफ़ी हैवीनेस रहती है। और वो हैवीनेस क्यों रहती है? क्योंकि मेल बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट है? टेस्टोस्टेरोन। इसी वजह से मेल बॉडी की वॉइस क्या होती है बच्चे? तो हैवी वॉइस होती है, ठीक है। कैसी वॉइस होती है? हैवी वॉइस होती है। और अगर मैं फीमेल बॉडी की बात करूं तो यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन का लेवल क्या है?
टेस्टोस्टेरोन का लेवल कम है, तो टेस्टोस्टेरोन के लेवल कम होने की वजह से इनका वॉइस क्या है, बहुत लो वॉइस, लो वॉइस आप कह सकते हो, मतलब फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है। तो यहाँ पर फीमेल की वॉइस जो होती है बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होती है, ठीक है, बात क्लियर है। अब देखो, अगर मैं यहीं पर बात करूं, थोड़ा सा अंडरस्टैंड करूं नेजल चैम्बर के बारे में, तो नेजल चैम्बर के बारे में थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक्स को अंडरस्टैंड करना बच्चे, कि अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ किसको, अगर प्रॉपर्टीज ऑफ नेजल चैम्बर के बारे में बात करूँ, या सिंपली बोल देता हूँ बच्चे नेजल चैम्बर। देखो ये चैप्टर जो है ना बच्चे, वो याद करने वाला नहीं है, और जनरली बच्चों में क्या होता है कि बच्चे याद करते हैं, ठीक है। इस चैप्टर को आप अंडरस्टैंड कीजिए, कभी आप नहीं भूलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं इस चैप्टर के अंदर। और सबसे बड़ी चीज़ है कि आप ह्यूमन फिजियोलॉजी को अंडरस्टैंड करो, और ह्यूमन फिजियोलॉजी आपके बारे में बात हो रही है, आपके सिस्टम के बारे में बात हो रही है कि आपका सिस्टम कैसे काम करता है। और यहाँ पर हम breathing and exchange of gases के बारे में बात करें तो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसे काम करता है वो अंडरस्टैंड करने वाली चीज़ है, ठीक है। तो देखो एक चीज़ तो आप याद रखना कि जो नेजल चैम्बर है ना बच्चे, वो यहाँ पर एक तरह की लेयर प्रेजेंट होती है और उसी को आप बोलते हो क्या, एपिथेलियम। इनका नेचर कैसा है, एपिथेलियम। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नीट के एग्जाम्स के लिए, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं कि नेजल चैम्बर में कौन सी मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। तो एक स्पेसिफिक सेल्डेरियन मेम्ब्रेन के बारे में हम बात करते हैं, या बोल सकते हैं कि यहाँ पर इसी में क्या प्रेजेंट होता है, तो ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं। और इनका काम क्या होता है, तो बेसिकली ये स्मेल जो फ्रेगनेंस होती है ना, जिसको हम स्मेल आउट करते हैं, तो इन्हीं एपिथेलियम में ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स होते हैं। और यहाँ पे एक स्पेसिफिक टाइप के क्या प्रेजेंट है बच्चे, तो मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, जिसको आप बोलते हैं क्या, सेल्डेरियन मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन, ठीक है। या इसी को आप बोल देते हैं दूसरे नाम से ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम, ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम, ठीक है। तो अगर कोई आपसे पूछे कि नेजल चैम्बर में किस तरह की मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं, तो ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम या सेल्ट्रीनियन मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं। ये बात तो क्लियर है। चलो कलर हम चेंज करते हैं और फिर हम यहाँ पर इसे दूसरी प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करें तो यहाँ पर एक तो एपिथेलियम है और दूसरी कैसी है, सीलिएटेड सूडो स्ट्रिफाइड कॉलमनर एपिथेलियम, ठीक है। तो सूडो या आप बोल सकते हैं सीलिएटेड Pseudo stratified columnar epithelium, ठीक है। तो कंप्लीट आप याद कर सकते हैं कि सीलिएटेड नेचर की होती है, स्ट्रेटिफाइड होती है और कॉलमुलर एपिथेलियल लेयर्स प्रेजेंट होती है। बात क्लियर है। अब देखो बच्चे, यहीं पर आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यहाँ पर कोई स्पेसिफिक ग्लैंड प्रेजेंट होती है या नहीं प्रेजेंट होती है, तो हमेशा याद रखना कि यहीं पर क्या प्रेजेंट होती है, यहीं पर क्या प्रेजेंट होती है, तो बोमेन्स ग्लैंड प्रेजेंट होती है, बोमेन्स ग्लैंड प्रेजेंट होती है। तो नेजल चैम्बर के अंदर ciliated pseudostratified columnar epithelium present होती है और इसी मेम्ब्रेन के अंदर एक ग्लैंड प्रेजेंट होती है जिसे आप क्या बोलते हो, बोमेन्स ग्लैंड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है किसके लिए बच्चे, नीट एग्जाम्स के लिए। तो हमेशा याद रखना बच्चे, ये बहुत छोटे-छोटे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ना बच्चे, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं बच्चे, तो बोमेन्स ग्लैंड प्रेजेंट है और अगर हम इसे थोड़ा सा और कनेक्ट करते हैं तो बोमेन्स जो ग्लैंड है, बोमेन्स ग्लैंड बेसिकली क्या सिक्रीट करेगा, म्यूकस, ठीक है। अब देखो अगर मैं यहाँ पर रेस्पिरेटरी ट्री के बारे में बात करूँ तो बेसिकली यहाँ पर कुछ ये ट्री इस तरीके से बनेगा, ठीक है, और यहाँ पर रिंग्स प्रेजेंट होंगी, ये आपकी क्या है, कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं, ठीक है, ठीक है। अब देखो इस पार्ट को आप ध्यान रखना जहां पर ये डिवीजन हो रहा है, इस पार्ट को आप ध्यान रखना जहां पर आपका राइट ब्रोंकियोल और लेफ्ट में क्या हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, ठीक है। तो यहीं पर अगर मैं बात करूं कि राइट एंड लेफ्ट प्राइमरी, चलिए हम इसको पूरा लिख देते हैं, right bronchi and left bronchi. अच्छा, मुझे कोई बताएगा बच्चे कि ये जो डिवीजन है ना, ये कहाँ पे डिवीजन हो रही है? तो T five vertebra, T five thoracic vertebra पे, ठीक है। टी फाइव, टी फाइव क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर थोरेसिस, थोरेसिस वर्टिब्रा की हम बात कर रहे हैं और किस नंबर की, तो टी फाइव की। और यहीं पर क्या है, प्राइमरी ब्रोंकाई में क्या होता है, डिवीजन होता है, ठीक है, एक राइट और दूसरी लेफ्ट। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा तो बच्चे आप थोड़ा सा रेस्पिरेटरी सिस्टम को और बेटर वे में अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर छोटी-छोटी कुछ इन्फॉर्मेशंस हैं, इसको भी हम कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बच्चे, एक टर्म आता है एपिग्लॉटिस, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, सपोज ये आपका क्या है, लैरिंग्स है, ठीक है। और इस लैरिंग्स को जो कवर करने वाला पार्ट है ना बच्चे, इस लैरिंग्स को कवर्ड करने वाला पार्ट है, थिन पार्ट है, इसी को हम बोलते हैं क्या, एपिग्लॉटिस, ठीक है। तो ये एपिग्लॉटिस जो है ना बच्चे, बहुत पतला होता है, ठीक है। कैसा होता है, थिन होता है, इलास्टिक नेचर का होता है, इलास्टिक नेचर का होता है, और साथ में कार्टिलेजिनस रिंग प्रेजेंट होती है। और ये किसे कवर करता है, तो इसका फंक्शन क्या है कि किसे कवर करता है, तो बेसिकली ग्लॉटिस को कवर करता है। तो देखो ये जो लैरिंग्स की ओपनिंग है ना बच्चे, इसी ओपनिंग को आप क्या बोलते हो, ओपनिंग को आप क्या बोलते हो, कॉल्ड एज ग्लॉटिस। और इस ओपनिंग को क्लोज कौन करता है, तो इसको आप बोलते हो एपीग्लॉटिस। ये बात समझ में आ रही है कि ग्लॉटिस क्या है और एपीग्लॉटिस क्या है। तो यहीं पर अगर मैं बात करूं कि ये क्या है बच्चे आपका, ये क्या है आपका, लैरिंग्स है। लैरिंग्स की ओपनिंग को आप क्या बोलते हैं, ग्लॉटिस। और इस ओपनिंग को जब आप फूड को सॉलो अप करते हैं, फूड को सॉलो अप करते हैं, तो उस टाइम पर एपीग्लॉटिस जो है लैरिंग्स की ओपनिंग को क्या कर देता है, बंद कर देता है। तो ये कब काम करता है, during, during swallowing of food. जब आप फूड को सॉलो अप करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्लोज्ड हो जाएगा, ठीक है। बात क्लियर है। तो लैरिंग्स की ओपनिंग को ग्लॉटिस और इस ग्लॉटिस की ओपनिंग को बंद करने के लिए जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, थिन है, इलास्टिक है, कार्टिलेजिनस है, इसी को आप क्या बोलते हो, एपीग्लॉटिस। यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर है। अब देखो लैरिंग्स को हमने क्या बोला कि ये एक तरह का क्या है बच्चे, वॉइस बॉक्स है। क्या जनरेट करेगा, साउंड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब यहां पर अगर बात करो तो यहां पर क्या है आपकी ट्रैकिया, ठीक है, ये क्या है आपकी ट्रैकिया, और आगे चल करके यही ट्रैकिया डिवाइड हो जाएगा और वो डिवीजन वाला जो पॉइंट है ना बच्चे, उसी पॉइंट को आप बोलते हो टी फाइव पॉइंट। तो ये जो पॉइंट है ना बच्चे, इसी को आप बोलते हो क्या, T five point thoracic vertebra fifth, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, इसको हमेशा याद रखना, नीट के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। बात क्लियर है? तो हम इसी चीज़ को थोड़ा अंडरस्टैंड करेंगे डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के साथ, ठीक है। तो देखो बच्चे, अगर मैं कलर चेंज करता हूँ यहाँ पर, सपोज चलो मैं ब्लू की बात करता हूँ, तो देखो ये आपकी क्या है, इस ओपनिंग को आपने क्या बोला, ये आपकी क्या है, ग्लॉटिस। इस ओपनिंग को बंद करने के लिए क्या है बच्चे, एपिग्लॉटिस, ठीक है। लैरिंग्स क्या है, तो हमने बोला वाइज बॉक्स के बारे में हमने अंडरस्टैंड किया और इसका एक स्पेसिफिक नेचर। अब देखो कार्टिलेजिनस को अगर हमने थोड़ा सा ट्रैकिया को अंडरस्टैंड करेंगे तो यहाँ पर जो कार्टिलेजिनस रिंग है ना बच्चे, उनका नंबर क्या है बच्चे, तो इनका नंबर है बेसिकली 16 टू 20 कार्टिलेजिनियस, जो क्या काम करता है बेसिकली इनके बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो यहाँ पर जो रिंग है ना बच्चे, कार्टिलेजिनस रिंग है, और ये इनका नंबर क्या है 16 टू 20, साथ में कौन सी कार्टिलेजिनस नेचर है, तो हाइलिन, हाइलिन, स्पेलिंग थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक है, I N E, okay. तो हाइलिन कार्टिलेजिनस है और ये काम क्या करते हैं, ये लंग्स को कोलैप्स होने में प्रिवेंट करते हैं, ठीक है। अब देखो बेसिकली अगर मैं बात करूं तो ये आपका लंग है, ठीक है, ये आपका राइट लंग है और ये आपका लेफ्ट लंग है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर थोड़ा अंडरस्टैंड करें कि जो लंग है ना बच्चे, यहाँ पर पेयर लंग का नंबर कितना है, दो है, तो एक राइट लंग हो गया और दूसरा क्या हो गया बच्चे, लेफ्ट लंग हो गया। अब ध्यान देने वाली बात यह है ना बच्चे कि यहाँ पर राइट लंग में एक डिवीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पर जिसको आप बोलते हैं कट है, आप इसको अंडरस्टैंड करो। चलो हमने यहाँ पर ग्रीन कलर ले लिया, ठीक है। अब ग्रीन कलर में हमने इसको डिवीज़न किया, तो बेसिकली अगर मैं राइट लंग के थ्री डिफरेंट पार्ट्स हैं, तो अगर मैं राइट लंग को डिवाइड करता हूँ बच्चे, तो बेसिकली ये राइट लंग डिवाइड हुआ। अब देखो जो सबसे अपर पार्ट है ना, उसको आपने क्या बोला, सुपीरियर। इसी तरीके से जो आपका लेफ्ट लंग है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। किस पार्ट में, दो पार्ट्स में क्या होता है, डिवाइड होता है। तो चलो अपर पार्ट जो है इसको हमने क्या बोला, सुपीरियर लंग, मिडिल को हमने क्या बोला? मिडिल पार्ट है लंग का, तो इसे हमने मिडिल लंग बोल दिया। और सबसे लोअर पार्ट को हमने क्या बोला बच्चे? इंफीरियर। ऊपर वाले को सुपीरियर, बीच वाले को मिडिल और नीचे वाले को इंफीरियर। ये बात क्लियर है। और लेफ्ट लंग में, लेफ्ट लंग के कितने पार्ट हैं बच्चे? तो टू पार्ट हैं। राइट लंग के कितने पार्ट हैं बच्चे? तो थ्री पार्ट हैं, याद रखना हमेशा। तो लेफ्ट में दो पार्ट हैं, ऊपर वाले को हमने बोल दिया क्या बच्चे? सुपीरियर, और नीचे वाले को हमने बात कर दिया बच्चे इंफीरियर। ये बात तो सभी को क्लियर है। अब देखो, अगर मैं यहीं पर बात करूं प्लूरल मेम्ब्रेन के बारे में बात करूं, तो प्लूरल मेम्ब्रेन, चलो हम थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं कि जो ये आपकी प्लूरल मेम्ब्रेन है ना, इसको थोड़ा हम डिटेल में देखते हैं, ठीक है। इस वाले पार्ट को हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो जो प्लूरल मेम्ब्रेन है, जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चे? प्लूरल मेम्ब्रेन। अब देखो प्लूरल मेम्ब्रेन जो है ना, यहाँ पर एक तो है आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन और दूसरी है बच्चे क्या? इनर प्लूरल मेम्ब्रेन। तो हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन और दूसरे को हमने बोला बच्चे क्या? इनर प्लूरल मेम्ब्रेन। हमने शॉर्ट फॉर्म में पीएम इसे मेंशन कर दिया है, तो हमने प्लूरल मेम्ब्रेन को शॉर्ट फॉर्म में पीएम मेंशन कर दिया है। इसको सेल से नहीं रिलेट करना, वहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन लिखा जाता है, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन की बात करूँ तो बेसिकली ये कैसी नेचर की है? पेराइटल। ये क्या है बच्चे? पेराइटल, और ये विसरल। बात क्लियर है। अब अगर इसी को मैं थोड़ा सा और एक्सटेंड करूं तो बेसिकली जो आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन है वो कांटेक्ट किससे करती है? तो थोरेसिक केज जो है ना बच्चे, उससे कांटेक्ट करती है। तो सिंपली हम मेंशन कर सकते हैं कि contact with thoracic cage, thoracic cage. और अगर हम इनर प्लूरल मेम्ब्रेन को डिफाइन करते हैं बच्चे, तो इनर प्लूरल मेम्ब्रेन जो है ना वो किससे? तो इन कांटेक्ट विथ एल्वोलाई। ये बात क्लियर है। अब अगर मैं इसी दोनों को रिलेट करता हूं बच्चे, तो ये दोनों क्या मिलके बनाते हैं बच्चे? तो प्लूरल कैविटी की हम बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक चीज़ें समझ में आई। तो अगर मैं इसको अंडरस्टैंड करूँ कि जो प्लूरल, प्लूरल कैविटी की अगर आप बात करते हो तो प्लूरल कैविटी के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, प्लूरल फ्लूइड की आप बात करते हो, और प्लूरल फ्लूइड क्या हेल्प करता है, तो हेल्प इन रिड्यूस फ्रिक्शन, ठीक है। तो देखो अंडरस्टैंड करना बच्चे कि जो प्लूरल मेम्ब्रेन है उसके दो पार्ट हैं, एक आउटर और दूसरा इनर। ये किससे कांटेक्ट में है बच्चे, थोरेसिस केज के कांटेक्ट में है, और ये किसके कांटेक्ट में है, एल्वेलाई। और दोनों मिलके क्या बनाते हैं, प्लूरल कैविटी बनाते हैं। और प्लूरल कैविटी के अंदर कैविटी है तो यहाँ पर फ्लूइड फिल है, और उस फ्लूइड को आप क्या बोलते हो, क्योंकि प्लूरल कैविटी के अंदर है तो प्लूरल फ्लूइड आप बोल रहे हो यहाँ पर, ठीक है। और इनका काम क्या है, तो बेसिकली काम है बच्चे ये फ्रिक्शनल फोर्स को क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। ये बात समझ में आया, सभी को समझ में आया बच्चे? यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो आप कमेंट में ज़रूर फीडबैक देना बच्चे कि आपको ये टॉपिक कैसा लग रहा है, और साथ में मुझे आप बोल सकते हो कि अगला कौन सा चैप्टर स्टार्ट करना है, ठीक है। और साथ में थोड़ा सा हेल्प करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर मेरे बढ़ें और सभी को फ्री एजुकेशन मिले, ठीक है, सभी को फ्री एजुकेशन मिले। तो अगर मैं यहाँ पर हमने जो भी बात किया बच्चे, तो राइट लंग के तीन part, superior, middle, inferior. Left lung के दो पार्ट, सुपीरियर और इंफीरियर। ये बात तो क्लियर है। अब देखो बेसिकली अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर जो डिवीज़न हो रहा है बच्चे, हमने बात किया कि ये जो डिवीज़न हो रहा है ना बच्चे, इसी को हमने बोला क्या, फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा। फिफ्थ हमने अंडरस्टैंड किया था, फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा। बात क्लियर है। तो यहीं पर अगर मैं बात करूं कि यहीं पर क्या हो रहा है कि डिवीज़न हो रहा है ब्रोंकस का। यहीं पर क्या हो रहा है बच्चे, ब्रोंकस का डिवीजन हो रहा है, जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी एंड सेकेंडरी। अब ब्रोंकस जो है प्राइमरी से सेकेंडरी में कन्वर्ट होगा, सेकेंडरी जो है टर्सरी में कन्वर्ट होगा, ठीक है। ये बात तो सभी को समझ में आ रहा है। अब देखो बेसिकली अगर हम इस लेयर को बात करें कि जो राइट लंग को डिवाइड किए हैं बच्चे, तो इसको अगर हम अंडरस्टैंड करें तो हमेशा ये ऑब्लिक टिश्यू से है। ये क्या है बच्चे, ऑब्लिक टिश्यू, ठीक है। और साथ में ये सुपीरियर और मिडिल को कौन डिवाइड कर रहा है बच्चे, तो इस लेयर के बारे में अगर हम बात करें तो ये हॉरिजॉन्टल टिश्यू है, हॉरिजॉन्टल टिश्यू हैं। ये बात क्लियर है? तो ये आपका क्या है पूरा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करो। बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को मैं लेकर के आने वाला हूँ। अलग-अलग चैप्टर्स में अलग-अलग वीडियोस बनेंगी जो पूरे इंटायर NCERT और सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर करेंगे। तो आप सभी अपने जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं सभी को आप शेयर करो ताकि सभी का बेनिफिट हो। और मेरा एक ही एम ऑफ टारगेट है बच्चे कि आज के टाइम में डिजिटल एरा में सभी को एजुकेशन फ्री मिले, ठीक है। तो ऐसे ही आप मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you very much to all of you.